Good morning student, welcome to the Sun Public School online classes. Class eighth class eighth में हमने सेकंड चैप्टर पूरा रीड कर लिया था। आज हम इस सेकंड चैप्टर के क्वेश्चन आंसर एक्सप्लेन करेंगे। तो हम पहले इसमें पाठ्य पुस्तक के जो प्रश्नोत्तर है वो एक्सप्लेन करेंगे कहानी से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव चाव से क्यों जाता था और बदलू को बदलू मामा न कहकर बदलू काका क्यों कहता था? तो इसका आंसर है, बचपन में लेखक अपने मामा के गांव बहुत चाव से जाता था। चाव का अर्थ होती है इच्छा, शौक, क्योंकि उसे वहां रहने वाला बदलू मनिहार लाख की रंग बिरंगी गोलियां देता था जो उसे बहुत अच्छी लगती थी। वह बदलू को मामा न कहकर बदलू काका इसलिए कहता था क्योंकि उस गांव के बच्चे बदलू को बदलू काका कहकर संबोधित करता था। लेखक भी ऐसा संबोधन इसलिए करता था क्योंकि छोटा होने के कारण उसके अंदर पर्याप्त समझ नहीं थी। इसमें, इस आंसर में ये है कि जब लेखक अपने मामा के गांव जाता था तो वहाँ पे जो बदलू काका थे उसको लाख की रंग बिरंगी चूड़ियों की, जो लाख की रंग बिरंगी गोलियां बना के देते थे और जैसे सब बच्चे बदलू को बदलू काका कहकर संबोधित करते थे तो लेखक भी उनको बदलू काका कहकर ही संबोधित करता था। क्वेश्चन नंबर सेकंड, वस्तु विनिमय क्या है, विनिमय की प्रचलित पद्धति क्या है? इसका आंसर है, वस्तु विनिमय वह पद्धति होती है जिसमें किसी वस्तु के बदले मनचाही वस्तु प्राप्त की जाती है। इस पद्धति में वस्तुओं के लेन देन में पैसे की जगह वस्तु का प्रयोग किया जाता है। जैसे बदलू लाख की चूड़ियों के बदले अनाज या अन्य आवश्यकता का सामान लिया करता था। आज यह चलन नहीं है। आज पैसों के बदले वस्तुएं खरीदी जाती। इस पद्धति को मुद्रा विनिमय के नाम से जाना जाता था। पहले क्या वस्तु विनिमय की प्रथा थी कि जैसे बदलू क्या करता था कि लाख की चूड़ियाँ बद, जो बना बना के बेचता था तो उसके बदले वह पैसे नहीं लेता था, अनाज या अन्य आवश्यकता का सामान लिया करता था। लेकिन आजकल तो पैसों के बदले वस्तुएं खरीदी जाती है, जिसको हम मुद्रा विनिमय के नाम से जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड, मशीनी युग ने कितने हाथ काट दिए, इस पंक्ति में लेखक ने किस व्यथा की ओर संकेत किया है? इसका आंसर है, मशीनी युग ने कितने ही हाथ काट दिए हैं, इस पंक्ति के माध्यम से लेखक ने मशीनों के अंधाधुंध प्रयोग से बढ़ती बेरोजगारी की ओर संकेत किया है। केवल कुछ ही मशीनों द्वारा सैकड़ों मनुष्यों के बराबर काम हो जाता है। बेरोजगारी के कारण वे भूखमरी के शिकार हो जाते हैं। इतना ही नहीं, इनके कारण अनेक छोटे उद्योग और पर्यटक व्यवसाय नष्ट हो चुके हैं। लेखक ने कारीगरों की इस व्यथा की ओर संकेत किया है। आजकल क्या है, मशीन, आजकल हाथ का स्थान मशीनों ने ले लिया है। आजकल मशीनीकरण युग प्रारंभ हो गया है, इसलिए सारे जो छोटे उद्योग धंधे हैं, जो अपने पर्यटक व्यवसाय रहते हैं, वो नष्ट हो चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, बदलू के मन में ऐसी कौन सी व्यथा थी जो लेखक से छिपी न रह सकी? इसका आंसर है, लाख की चूड़ियों के कुशल कारीगर बदलू का काम मशीनों के आने से छिन चुका था। वह असहाय और लाचार हो गया था। जिन कांच की चूड़ियों से उसे नफरत थी, आज सब जगह उससे वही दिखाई पड़ रही थी। अब हाथ की कारीगरी की अपेक्षा सुंदरता तथा चमक दमक को महत्व दिया जाने लगा था। बदलू के मन में यह व्यथा लेखक से छिपी न रह सकी थी। इसमें इस आंसर में ये कि जैसे मशीनों का प्रयोग होने से बदलू का जो काम धंधा था वह छीन चुका था। अब लाख की चूड़ियों चूड़ियों का स्थान कांच की चूड़ियों ने ले लिया था। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, मशीनी युग से बदलू के जीवन में क्या बदलाव आया? इसका आंसर है, मशीनी युग के कारण बदलू का काम छिन गया था, वह बेरोजगार हो गया था, उसे गरीबी का जीवन जीना पड़ रहा था, उसे अपनी गाय बेचनी पड़ी थी, वह कमजोर तथा वृद्ध हो गया था और बीमार तथा चिंतित रहने लगा था। ये कहानी से आगे जो है क्वेश्चन नंबर वन से जो फिफ्थ तक के क्वेश्चन आंसर आपको ये अपनी एस डब्ल्यू कॉपी में करने हैं। अब अपन।